hello dosto, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम ये बहुत ही मज़ेदार chole ki recipe बनाने वाले हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी और बहुत ही अलग तरीके से हम बनाएंगे। चलिए देखते हैं हम कैसे बनाएंगे ये बहुत ही टेस्टी छोले। छोले को हमने भिगो के रख लिया था रात भर। अब इसमें हमने एक तेज़पत्ता और एक दालचीनी का टुकड़ा डाला है और इसे हम तीन से चार सीटी में बॉईल कर लेंगे। अब हमने इसकी ग्रेवी के लिए प्याज के ऐसे लंबे टुकड़ों में कट करके थोड़े से तेल में हम इसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची को हमने डाल के प्याज को हमने अच्छे से थोड़ा कलर होने तक, चेंज होने तक हमने हल्का रोस्ट कर लिया है। प्याज हमारा भुन जाएगा थोड़ा सा। इसके बाद इसमें हम टमाटर डाल के इसे ढक देंगे। हमने इसमें दो प्याज और दो टमाटर लिए हैं ग्रेवी के लिए। ये देखिए इस तरीके से हमें बनाना है इसका। अब हमने तड़के के लिए हमने तेल में जीरा डाला है एक चम्मच, एक तेज़पत्ता डाला है और बारीक कटे हुए एक प्याज हमने डाला है। हींग डाल रहे हैं हम। इसे हम अच्छे से चला लेंगे। अब ये जो मसाले के लिए हमने पेस्ट बनाया था इसे हमने ठंडा करने के लिए रख लिया है। इसमें हम कुछ लौंग और काली मिर्च डाल रहे हैं खड़ी, और ये पेस्ट को हम इसमें हम डाल दे रहे हैं। ठंडा करके इसका हमने पेस्ट तैयार कर लिया है, ये देखिए। अब हम मसालों में हम ले रहे हैं हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और ये chole masala हम ले रहे हैं। आपको सिर्फ इतने ही मसाले इसमें डालने हैं और आपको कोई भी मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें हम पानी डाल के इसका एक मसालों का पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए प्याज हमारा अच्छे से लाल हो चुका है। अब ये जो मसाला पेस्ट इसमें हम डाल दे रहे हैं, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये जो मसाले का पेस्ट हमने पीस करके रखा था ये भी इसमें हम अच्छे से पूरा डाल देंगे। अब इसे अच्छे से हम मिला देंगे। हमें मसालों को, ये मसाले बहुत ही जल्दी पक जाएंगे क्योंकि हमने इसे हल्का सा भून लिया था। छोले आपने कई तरीके से बनाए होंगे, पर आप इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसमें मसालों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
चने हमारे बॉईल हो चुके हैं। अब ये जो इस तेज़पत्ता और दालचीनी है इसे हम निकाल देंगे। हम चेक करते हैं छोले हमारे, देखिए इस तरीके से हमारे छोले पके होने चाहिए। मसाले भी हमारे भुन चुके हैं। अब इसमें हम छोले डाल देंगे पानी के साथ ही। पानी आप इसका अपने हिसाब से डालिए, आपको जितना ग्रेवी चाहिए। नमक हमने डाल दिया है, इसे अच्छे से मिला लेंगे। देखिए हमारे छोलों पे कितना अच्छा कलर आ रहा है। ना इसमें हमने कोई कलर यूज़ किया है, ना कोई कश्मीरी लाल मिर्च हमने यूज़ की है, ना कोई चाय पत्ती इसमें हमने डाली है। फिर भी हमारे छोलों का कलर कितना ज़्यादा प्यारा आया है। ये देखिए, अगर आपके पास कसूरी मेथी है तो आप वो भी डाल दीजिए, अभी मेरे पास नहीं है। अभी इसे हम सर्व करते हैं और इस पर आप नींबू निचोड़ के अच्छे से आप इसे खाइए। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.